परिचय,
क्या तुम दिल्ली में यमुना नदी के किनारे गए हो?
नहीं मैम। हाँ मैम, मैं एक बार गया हूँ, लेकिन मैम नदी के किनारे बहुत खराब बदबू थी और वो बहुत गंदी भी थी।
हाँ गौरव, तुम बिल्कुल सही हो। यमुना इस समय भारत की सबसे अधिक प्रदूषित नदी है, लेकिन पहले ये स्वच्छ थी, किंतु अब हमारी गतिविधियों ने इसे प्रदूषित कर दिया है तथा ये गंदी दिखती है।
मैम, हम किस प्रकार इस नदी को प्रदूषित कर रहे हैं?
हमारी बहुत सी गतिविधियां जैसे प्लास्टिक के थैले फेंकना, कारों से होने वाला प्रदूषण, औद्योगिक कचरा डालना इसकी स्वच्छता को क्षति पहुंचाते हैं। आओ इन्हें और हमारे पर्यावरण पर इनके प्रभावों के बारे में विस्तार से जानें।
उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। पर्यावरण को परिभाषित करने और इसके सजीव और निर्जीव कारकों की सूची बनाना। परितंत्र की अवधारणा, उसके घटकों और जैव घटकों के समूहकरण की चर्चा करना। एक दूसरे के पोषक जीवों की श्रृंखला यानी आहार श्रृंखला और जाल बनाना। मानवीय गतिविधियां किस प्रकार हमारे पर्यावरण के लिए खतरा बन गई हैं, इनका वर्णन करना। पारितंत्र। पारितंत्र किसी क्षेत्र में सभी पौधों, जंतुओं तथा सूक्ष्म जीवों के साथ पर्यावरण के सभी अजैव भौतिक घटकों की अन्योन्य क्रिया से बना एक प्राकृतिक तंत्र होता है। पारितंत्र के अवयव। पारितंत्र निम्न दो अवयवों से बनता है। जैव घटक, जिनमें सभी जीव सम्मिलित होते हैं। अजैव घटक में सम्मिलित हैं भौतिक कारक जैसे धूप, ताप, रासायनिक कारण जैसे खनिज पदार्थ, मृदा की नमी इत्यादि।
पारितंत्र के प्रकार। पारितंत्र के प्रकार। पारितंत्र के दो प्रकार हैं। प्राकृतिक पारितंत्र वन, रेगिस्तान, घास के मैदान, पर्वत इत्यादि। कृत्रिम पारितंत्र पार्क, बगीचे, अनाज के खेत, चिड़ियाघर इत्यादि। पारितंत्र के जैव घटकों का वर्गीकरण। हमारे पर्यावरण के जैव घटकों को मुख्यतः तीन समूहों में विभक्त किया जा सकता है: उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक। उत्पादक ऐसे जीव जैसे पौधे होते हैं जो अकार्बनिक यौगिकों से कार्बनिक यौगिक का उत्पादन करते हैं। उपभोक्ता ऐसे जीव होते हैं जो दूसरे जीवों से पोषक पदार्थ ग्रहण करते हैं। अपघटक सूक्ष्म जीव होते हैं जो मृत पौधों एवं जंतुओं का अपघटन करते हैं। वे मृदा में उपस्थित जटिल कार्बनिक पदार्थों का सरल अकार्बनिक पदार्थों में अपमार्जन करते हैं, जिनका पौधों द्वारा पुनः प्रयोग होता है। आहार श्रृंखला। आहार श्रृंखला पारिस्थितिकी समुदाय में उपस्थित जीवों की उत्तरोत्तर व्यवस्था होती है, जिसमें एक जीव से दूसरे जीव तक आहार ऊर्जा की श्रृंखला का निर्माण होता है। इस श्रृंखला का प्रत्येक जीव अपने नीचे के जीव पर आहार के लिए निर्भर होता है और बदले में उसके ऊपर का जीव उसे आहार बनाता है। आहार श्रृंखला का प्रारंभ उत्पादकों से होता है। उत्पादक प्राथमिक उपभोक्ताओं यानी शाकभक्षी का आहार बनते हैं। वे द्वितीय उपभोक्ता यानी मांसभक्षी का आहार बनते हैं और उनमें से कुछ तृतीय उपभोक्ता यानी श्रृंखला में सबसे ऊपर स्थित मांसभक्षी का आहार बनते हैं।
पोषी स्तर। आहार श्रृंखला का पोषी स्तर। आहार श्रृंखला का प्रत्येक चरण जिसमें आहार ऊर्जा का स्थानांतरण होता है उसे पोषी स्तर कहते हैं। प्रथम पोषी स्तर में उत्पादक होते हैं। द्वितीय पोषी स्तर में प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। तृतीय पोषी स्तर में द्वितीय उपभोक्ता होते हैं। चतुर्थ पोषी स्तर में तृतीय उपभोक्ता होते हैं। चूंकि प्रत्येक पोषी स्तर पर आहार ऊर्जा का स्थानांतरण कम होता जाता है, इसलिए पोषी स्तरों की संख्या सीमित होती है और 4 या 5 से ज्यादा नहीं होती। पोषी स्तर। आहार श्रृंखला के पोषी स्तर में ऊर्जा का प्रवाह। हरे पौधे यानी उत्पादक उनकी पत्तियों पर पड़ने वाली सौर ऊर्जा का 1% ग्रहण करते हैं और प्रकाश संश्लेषण के दौरान उसे आहार ऊर्जा के रूप में संचित करते हैं। एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर तक ऊर्जा के स्थानांतरण के दौरान 90% ऊर्जा का क्षय हो जाता है और केवल 10% ऊर्जा ही एक स्तर से अगले पोषी स्तर तक स्थानांतरित होती है। अतः प्रत्येक पोषी स्तर पर ऊर्जा के स्थानांतरण में 10% का ह्रास होता है। इसे ऊर्जा स्थानांतरण का 10% नियम कहते हैं। जैव आवर्धन। हानिकारक रसायन जैसे कीटनाशक तथा पीड़कनाशक, जिनका प्रयोग फसलों को कीटों और पीड़कों से बचाने के लिए किया जाता है, उनको पौधे अवशोषित कर लेते हैं और ये आहार श्रृंखला में प्रवेश कर जाते हैं। चूंकि ये रसायन अजैव निम्नीकृत है, यह प्रत्येक पोषी स्तर पर उत्तरोत्तर संग्रहित होते जाते हैं और इनकी मात्रा बढ़ती जाती है। क्योंकि किसी भी आहार श्रृंखला में मनुष्य शीर्षस्थ है, अतः हमारे शरीर में यह रसायन सर्वाधिक मात्रा में संचित हो जाते हैं। ऊंचे पोषी स्तर के जीवों के शरीर में हानिकारक रसायनों की मात्रा बढ़ने को जैव आवर्धन कहते हैं। आहार जाल। पर्यावरण में उपस्थित परस्पर संबंधित विभिन्न आहार श्रृंखलाओं के जटिल तंत्र को आहार जाल कहते हैं।
मनुष्य के क्रियाकलाप पर्यावरण को किस प्रकार प्रभावित करते हैं? मनुष्य के क्रियाकलाप बहुत से अपशिष्ट पदार्थों का उत्पादन करते हैं जो पर्यावरण में फेंक दिए जाते हैं। ये अपशिष्ट वायु, जल और मृदा को प्रदूषित कर देते हैं। उत्पादित अपशिष्ट पदार्थ दो प्रकार के होते हैं: जैव अपघटित अपशिष्ट, अजैव अपघटित अपशिष्ट। हम जो कचरा उत्पादित करते हैं उसका प्रबंधन हमें कैसे करना चाहिए? घरेलू अपशिष्ट को कचरा कहते हैं। कचरे के कारण वायु, जल और मृदा प्रदूषण होता है, अतः इसका सही तरीके से अपघटन होना चाहिए। कचरे के अपघटन की कुछ विधियां निम्न हैं। भूमि भराव, पुनर्चक्रण, बायोगैस और खाद का उत्पादन, कूड़ा खाद की तैयारी, भस्मीकरण, अपशिष्ट शोधन संयंत्र। वायुमंडल में ओजोन की परत का अपक्षय। वायुमंडल में ओजोन की परत का अपक्षय। ओजोन यानी O3 के अणु ऑक्सीजन के 3 परमाणुओं से बनते हैं। वायुमंडल के उच्चतर स्तर पर यूवी विकिरण के प्रभाव से ऑक्सीजन के कई अणु स्वतंत्र ऑक्सीजन परमाणुओं में बढ़ जाते हैं, जो ऑक्सीजन अणु यानी O2 के साथ संयुक्त होकर ओजोन बनाते हैं। वायुमंडल के ऊपरी स्तर में उपस्थित ओजोन की परत सूर्य से आने वाले हानिकारक यूवी विकिरण से पृथ्वी की रक्षा करती है। यूवी विकिरण से मनुष्यों में त्वचा का कैंसर होता है। रेफ्रिजरेटरों और अग्निशामकों में प्रयोग होने वाले क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी CFCs जैसे रसायनों के प्रयोग से ओजोन की परत को क्षति पहुंच रही है। अतः ओजोन की परत की रक्षा करने के लिए CFCs का प्रयोग अब कम किया जा रहा है। क्या आप जानते हैं, ओजोन परत को क्षति पहुंचाने वाले पदार्थों पर 1987 में मॉन्ट्रियल संधि हुई थी। ये एक ऐसी संधि है जिसके अंतर्गत ओजोन की परत को क्षति पहुंचाने वाले पदार्थों के वैश्विक उत्पादन, उपभोग और उत्सर्जन में कमी आई है। सारांश।
आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। एक पारितंत्र में जैव और अजैव घटकों की अन्योन्य क्रिया शामिल होती है। पारितंत्र के जैव घटकों में उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक शामिल होते हैं। विभिन्न जैव स्तरों में शामिल जीवों की श्रृंखला आहार श्रृंखला का निर्माण करती है। एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर तक जाने में ऊर्जा का सतत क्षय होता है। उत्पन्न होने वाले अपशिष्ट पदार्थों को जैव अपघटित अपशिष्ट और अजैव अपघटित अपशिष्ट में वर्गीकृत किया जाता है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन रसायनों के प्रयोग से ओजोन की परत को क्षति पहुंचती है।